हेलो प्यारे दोस्तों, नमस्कार। कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों, बोर्ड ने आज एक भर्ती पे आवेदन स्टार्ट कर दिए हैं, तो जाहिर सी बात है कि आपके लिए इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, इंपॉर्टेंट अपडेट है, क्योंकि जो भी विद्यार्थी इसमें आवेदन करना चाहता है और उसको डेट का नहीं पता है तो उसको इसके बारे में अवश्य जान लेना चाहिए, ठीक है ना। तो दोस्तों, कौन सी भर्ती के ऊपर आवेदन स्टार्ट किए हैं, कितने पद हैं, भर्ती आवेदन में क्या कुछ ध्यान रखना है, कौन सी गलती नहीं करनी है, वो सारा का सारा अपने आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक जरूर देखना, वन बाय वन आपकी सारी चीज़ें इसमें क्लियर हो जाएगी। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अभ्यर्थी चौदह अक्टूबर तक आवेदन कर सकते हैं, एक महीने का समय आपको मिल रहा है, ठीक है। सांख्यिकी अधिकारी, बात चलिए सांख्यिकी अधिकारी के बहत्तर पदों पर। कितना दोस्तों? बहत्तर पदों के ऊपर ये भर्ती जो है वो इसके अंदर आवेदन स्टार्ट किए गए हैं। बात करें बोर्ड कौन सा है, तो बोर्ड है इसका rpsc. rpsc बोर्ड के थ्रू ये भर्ती जो है वो करवाई जा रही है, ठीक है ना। rpsc बोर्ड ही इसके आवेदन ले रहा है। राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा सांख्यिकी विभाग में सांख्यिकी अधिकारी के बहत्तर पदों पर भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन शुक्रवार से शुरू हो रहे हैं, ठीक है। यानी कि आज है शुक्रवार, आज से स्टार्ट कर दिए गए हैं, ठीक है। आवेदन आज से स्टार्ट कर दिए गए हैं। एक महीने का आपको समय मिल रहा है। चौदह अक्टूबर तक आप लोग आवेदन कर सकते हो। चौदह अक्टूबर की रात को बारह बजे तक आप लोग आवेदन कर सकते हो, ठीक है। आयोग सचिव ने यह बताया है कि ऑफलाइन आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। परीक्षा तिथि और स्थान के संबंध में आपको जो वेबसाइट है S T T S T T P S dot Rajasthan dot G O V dot in के ऊपर आपको यहाँ पे जो rpsc की वेबसाइट है S T T P S dot R P S C dot Rajasthan dot G O V dot in, इसके ऊपर आपको परीक्षा की तिथि, परीक्षा का कार्यक्रम, आयोजन, सब कुछ, शिफ्टें वगैरह सब कुछ आपको इसके अंदर बता दिया जाएगा। क्लियर है दोस्तों। उसके बाद की अगर हम बात करें तो पोर्टल के सीडीजल ऐप्स में उपलब्ध रिक्रूटमेंट पोर्टल का आपको चयन करना है, वहाँ पे आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना है और उसके बाद आपको वहाँ पे आवेदन कर देना है। जो भी आपकी डिटेल्स है, डिटेल्स को चेक करके आपको और डिटेल्स को शेयर करके आपको आवेदन उसमें कर देना है। क्लियर है दोस्तों। अब दोस्तों, <clears throat> जिन अभ्यर्थियों द्वारा पूर्व में वन टाइम रजिस्ट्रेशन किया जा चुका है, ठीक है ना। अब सिंपल सी बात है कि जिनके द्वारा पहले से किया जा चुका है रजिस्ट्रेशन, वन टाइम रजिस्ट्रेशन, वो लोग अब एसएसओ पोर्टल के माध्यम से वन टाइम रजिस्ट्रेशन संख्या के आधार पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यानी कि जो आपका जो डिजिट है, जो आपकी संख्या है वन टाइम रजिस्ट्रेशन की, उसके आधार पर आप लोग आवेदन कर सकते हो। अभ्यर्थी द्वारा वन टाइम रजिस्ट्रेशन करने के पश्चात ओटीआर प्रोफाइल में समय के नाम, पिता के नाम, जन्मतिथि, लिंग इत्यादि ये सब चीज़ें आपको वहाँ पे अच्छे से चेक करके भरना है। और जैसे मान लो कि कोई गड़बड़ी हो जाती है तो आप लोग वहीं पे एक बार चेक कर लेना, ठीक है।
और उसके बाद में आप लोग फार्म को सबमिट कर देना, ठीक है। आवश्यक संशोधन कराने के लिए बाद ही वन टाइम रजिस्ट्रेशन आवेदन भरने की कार्रवाई शुरू करनी है आपको। जो भी संशोधन है उसको देख लेना अच्छे से, ठीक है। और कोशिश करना यार कि कोई भी गलती ना हो, कोशिश करना है कोई भी गलतियां जो है वो इसके अंदर ना हो, ठीक है। तो दोस्तों ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया तो वीडियो को like, share, subscribe and comment जरूर करें। और आप जो लोग गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए हमारे चैनल के ऊपर अलग अलग टाइप की प्लेलिस्ट है, वहाँ से आप लोग वीडियोस देख सकते हैं। प्लस जिन लोगों ने अभी तक हमारे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, जाओ और उसको ज्वाइन कर लो, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, लव यू ऑल।